अब बंगलादेश में हिंदुओं के साथ माइनॉरिटी के साथ अत्याचार बढ़ जाएगा अब कौन होख सकता है उसको बढ़ने से लिए सरकार जो थी सेख हसीना की वो नीट्रल सेकुलर सरकार थी अब उस पर बढ़ जाएगा आप सरकार इस पर कितना रोख सकती है आप आप स्ट्राइब एक्साइड रेक्शन करने के लिए एक तुम नीव वीडियो ओके तो गाइस कैसो प्लीज बादाव में ठीकु और बहुत सरा प्यार फ्रम बंगलादेश गैस नीव हो तो प्लीज मेरे चैनल को जरू सब्सक्राइब करिये और मेरा दूसरा यूट चैनल वीडियो लिग दिस्क्रिप्शन एड बैसिकले टाइटल नेव इस बंगलादेश ग्राइस शेख हसीना ठीका चैनल को सब्सक्राइब कर दो प्लीज बिजिए और सब्सक्राइब आफे यूटूब चैनल तो चैले श्रू कुरी लेस्टारेश जालेश बादेश में अभी इसको जानने के लिए हम लोगों को आजादी के समय से एक लंबी धियास से पीछे चलना पड़ेगा जब यह पस्च्वी पाकिस्तान और पुरी पाकिस्तान एक ही थे यहाँ पर यह दोनों एक ही थे और इनके संसद भावन को नेसमेल एसमेली कहते हैं जिसमें 300 सीटे हैं बहुमत के लिए 151 चाहिए तो सरकार बना लेंगे जब चुना हुआ तो वहाँ दो प्रमुक पार्टियां लड़ रहे थी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के और से जुलपेकार अली भिट्टो और आवामी लिग के और से लड़ रहे थे सेख मुझीबुर रहमान सेख मु सेख मुझीबुर रहमान की पाती आवामी लीग 167 वोट पाती है यानि 151 से जादे पाती है चालीस परसेंट वोट पा जाती है अब ऐसी ही समझे कि मोदी जी को 36 परसेंट वोट मिला है बीजेपी को 36 परसेंट और इने 40 परसेंट कितना था तो बंगलादेस के लोगों मे तो इसे सबको लगता तो यह लोग भी खुशते तो यह जो थे जुपेकार ली भुटो यह खां से मिल के इनको जेल में बंद कर यह का कि नहीं तुम बगाली है तुम लोग कईसे पधान मंत्री बनेगा तो यह लोग ने यहां के लोगों को बड़ी हीन नजर से देखते थ काला बोलते थे बंगाली बोलते थे उल्टा सीधाब बोलते थे यहां के लोगों को और यह लोग तब देखे लोग कि भईया इतना तक तो डिस्क्रिमिशन चल रहा था बट इनके पर धान मंत्री को जेल में डाल दिया गया तो यहां बगावत हो गई जब बगावत हो तो यह जो खचरा है जुलफेगार अली भूटो इसने वहां भेजा जनरल टीका खान को जनरल टीका खान जब बंगला देश पहुचा उस समय पुरी पाकिस्तान था तो यहां पर आंदोलन कर रहे लोगों पर इतना अत्या चार किया कि बंगला देश में यानि उस समय के प जनरल टीका खान को बूचर आप बंगला देश कहा जाता है और इसने 4 लाख औरतों का रेप कर दिया था अपने देश की 4 लाख मुलाओं का रेप किया और यह कह कि किया कि रेप करो ताकि इससे जो अगली बच्चे पैदा होगी रेप के कारण तो वह पस्चनी पाकिस्ता सरण लेने के लिए भारत में लोग भागने लगे जैसे तैसे अपनी जान बचा के भागने लगे यहां इंद्रणादी की सरकार्ती और मानेक साह हमारे उस समय के जनरल साब थे तो इन लोगों ने भी तयारी कबली थी कि आगे कुछ होने वाला है तो बंगला देश के टीन भ्रिगेड बनाया था अलबदर अर्ख़मस और रजाकार जिसने सबसे जालिम जो तने सब वे रजाकार थे सब सबसे ज़्यादे रेवी किया सबसे ज्यादे मधर किया तियो रजाकार थे सब रजाकारों की संख्यां 50000ा थिจะ 50 यह 50000 मिलके 30 ल,खों को मार दीये सब और चार लाक से जादे महिलाओं का रेप किये सब यहाँ पर, और इधर से लड़ रही थी मुक्तिवाहिनी, मुक्तिवाहिनी का भारती इंडियान आर्मी सपोर्ट कर रही थी, अंतता मुक्तिवाहिनी की जीत हुई, और यह पाकिस्तानी बेसर्मों ने 93,000 पोज ने सरेंडर नहीं किया, देखिए, हथियार जमीर पर फिक दिये लोग, अपना बेल टोल्ड उतारके, इसे सरेंडर करके, यहां नियाची साथ परेंबर कर रहा है आपर, और यह बहुत आइकोनिक फोटो है आपर, तो यहां हो गया, इस प्रकार बंगला देश का निर्मार हुआ, यही से भी बात चालुआ, पाकिस्तान देखना नहीं चाहता था सेख मुझी बुर्रह्मान को, और सेख मुझी बुर्रह्मान का साथ दिये थे उस समय के आर्मी जनरल जिया उर्रह्मान, तो जिया उर्रह्मान और सेख मुझी बुर्रह्मान दोनों मिलके बंगला देश के स्वत अंदोलन में अभाग लिया था लेकिन जियाओर रहमान का कहना था कि हमारा उतना नाम नहीं हुआ जादे नाम इनका हुआ रीजन के यह पोलिटीशियन थे वह सेना के आदमी थे तो सेना के आदमी का बैगराउंड उतना पता नहीं चलता है यहां पर इन्हें फादर अब ब पाकिसान चाहता थे इन्हें मरवा दिया जाए और हुआ भी ऐसे ही आजादी के महज पाकिसान ने मननेता दिया बंगला इसको तीन साल बाद 15 अगस्ट 1975 को 15 अगस्ट 1975 को सेक मुझी बुर्रहमान अपने घर में थे उस समय आर्मी के कुछ लोग आएं आर्मी वाले कुछ वर्दीधारी इनके घर में घुसे और घर में घुसके गोलिया चलाने लगे जब गोलिया चलाने लगे तो यह सीडियों से उतर रह थे तो यहीं पर गोली मार दिया गया इनी सीडियों पर सेक मुझी बुर्रहमान को गोली मार दिया गया और उनके घर में 17 लोगों को मार देस सल के लर्का गोली मारा गया, सोचिए एक परिवार में जब सतरह लोग की मौत होगी तो क्या भीत्ता होगा, सेख मुझीबुर रहमान के पूरा खंडान उजार दिया गया था, एक आदमी की मृती होती है, तो हालत खराब हो जाता है, और यहां पर इन्हें इतनी बेरहम से मारा गया, और लास को ऐसे दफनाए गया था, सोचिए पाकिस्तान वाले कितने निर्मम हत्या के, अगर किसी की जान ले भी लियो, अब मर गया है, तो मरने के बाद लास से क्या बत्तमीजी करना है, एक गध्धा में जानवर की तरह लास दफनाए थे सब, केवल इनकी द दूगों को और मार देते हैं, नहीं तो यह दिक्कत करेंगे सब, यह बात पता चल गई भारत को, भारत को पता चल गई कि पाकिस्तान की ISI, सेख हसीना और सेख रहाना को जर्मनी में मारना चाहते है, तो इंदरा गाती ने उन्हें भारत में एसाइलम दे दिया, सरड दे आप भारत में रहिए, तब तक बंगलादेश की स्थिति सहीं नहीं हो जाती है, तब, जैसे बंगलादेश की स्थिति सहीं हो जाईगी, आप वापस जाके महां चुनाव लड़िएगा, और फिर सब्ता समालिएगा, यही कारान है कि सेख हसीना भारत का बहुत समर्थन करत है, क्योंकि सेख हसीना जिंदा है, तो उसके कहीं न कहीं उसके पीछे भारत का हाथ है, अगर भारत को सरण नहीं दी रहे तो इन लोग को बहुत मुस्किल हो जाता है, क्योंकि I.S.I. इनके पीछे पड़ी हुई थी, हुआ क्या, वहां पर 1975 में सेख मुझीबुरहमान की ह ही देखना चाहती है, यह एक दिन चटगाव दोरे पर थे, तो 30 मई 1981 को, 30 मई 1981 को, सेना ने इनके घर में भी घुश के, ऐसे ही हत्या किया जैसे सेख मुझीबुरहमान की किया था, तो इनका हत्या का दिया गया जिया उर्रहमान की, और इनकी पपनी का नाम था खालीदा ज होती है, 1981 में, तो इंदरा गांधी को लगता है, कि यही समय है सेख हसीना को भेजने के लिए, तो वो क्या करती है, सेख हसीना को वापस बंगलादेश में भेजती है, कि देखिए, अब आप ओजीशन में कोई नहीं है, यही समय है आपके जाने का, तो 1981 में वापस सेख हसी गई और वहां चुनाव लड़ी और उसके बाद मुख्य भी पख्षी पाटी जो हो गई जिया उर्रहमान की विद्वा जो थी उनका नाम है खालीदा जिया था अब देखे आरोप पत्यारूप का दौर कैसे चालू होता है आज तक इन दोनों वेगमों की लड़ाई में बंगला देश के लोग घिस रहे हैं यहाँ पर तो यह दोनों यही चुना उए रहते हैं इनकी पार्टी का नाम हो जाता है बंगलादेश आवामी लीग और इनकी पार्टी का नाम हो जाता है बंगलादेश नेसरिष पार्टी बीन पी हो जाता है आपर अब देखिये होता क्या है? 1986 में चुनाव जीत जाती है और 1996 में ये चुनाव जीत जाती है लेकिन 1996 में 15 अगस्त का दिन था जब इसी घटना को याद किया जा रहा था कि सेख हसीना जो थी एक दुख का मतलब दुख मना रही थी कि 15 अगस्त 1975 को इनके पूरे परिवार को मार दिया गया था तो हर साल बंगलादेश में 15 अगस्त के दिन सोग के तौर पर मनाया जाता है यह क्या की खालीदा जिया की 15 अगस्त को अपना जनम दिन का केक का दिया भव्व तरीके से केक का दिया इतना नीच हरकत करने की जरूवत इसे नहीं थी कि किसी के परिवार में 17 लोग को मार दिया गया है उस दिन आप जबरजस्ती अतना बढ़दे की का दिया तो अचा बढ़दे रहता तो केक आती इसका 15 अगस्त को बढ़दे नहीं है जब अब जस्ती ही बर्दे मनाई, कईसे तो देखिए, इसके पास्पोर्ट में इसका बर्दे 29 अगस्त है, मेरे सर्टिफिकेर में 9 अगस्त है, माकसीड में 5 अगस्त है, और इसकी अपनी बायोग्राभी में 9 अगस्त है, यानि इसका ओरिजिनल डेता बर्द अगस्त 15 अग लोग पाती में लगाई मतलब चुनाव में तो 1996 से 2001 तक से एक हसीना थी उसके बाद 2001 में जब चुनाव हुआ तो खालिदा जीत गई 2001 से 2006 तक यह रही बद इन दोनों में गड़बरी क्या है ना है घर में कई दूनों महिला लड़ती है सब इदेस में दूनों महिला लड़ती सब भयानाक बखोटा बखोटी यहां पर इस प्यारप लगा लगा दिये कि चुनाव में यह धांदली की है अई इन प्यारप लगाती है कि यह दूसरे प्यारप लगाते हैं तो बंगलादेस में कानून बना दिया गया कि जब चुनाव होगा तो उस समय एक केर टेकर अच्छा से होगा तो केर टेकर राष्पती बनाए गया फकुरुदीन अली अहमद और खचरा निकला इका किया एक को केर टेकर बनाए गया अप लोग से सक्तियां ले जाती हैं चुना होगा जैसे सक्ति ने लिया नहीं दूनों को जेल डाल दिया का भगया है हम रहेंगे पूरा सक्ति अपने लिया दूसाल तक सक्ता खुद चलाया 2006 से 2008 तक 2006 में चुना होने वाला था तो गजट बंदर बात होगे दूनों को जेल डाल दिया बाद में सुप्रीम कोट का हस्ते चेप हुआ तो जेल से बाहर निकली और 2008 में सेख हसीना जीत गई 2008 से 2013 तक जीती फि करने लगी खालीदा जीया ये कट्वपंति ये पाकिस्तान के समर्थी ते दूसरा इनके उपर 10 क्रूर रुपया के गोटाले का आरोप लग गया दो जेल चली गए तो खालीदा जीया का करियर खतम हो गया था और सेख हसीना परधान मंत्री बनके जीत गई भारत के लिए बहुत अच्छा है सेख हसीना का एक और लड़ाई हो गया महमद यूनूस के साथ महमद यूनूस बहुत अच्छे इंसान है बंगलादेस में इन्होंने देखा कि लोगों के पास पैसे की कमी है उनके पास आइडियाज की कमी नहीं है पैसे की कमी है यहाँ पर अब जैसे क सबलू किया,으나, थोड़े थोड़े पैसे देने चालू किये, और इनी का कंसप्ट आज पूरी दुनिया में लगता है, कि आज कल कोई भी कुछ पैसे देखे मोबाइल EMI करा लेता है, वासी मसीन EMI करा लेता है, तो छोटा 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 चोटा जी जुकानों पर जा तो 2007 में इन्होंने नागरिक सक्थी पाटी बनाया लेकिन चुनाव हार गया तो बंगलादेश की सेख हसीना का अब इन से बीवाद होने लगा कि भाया इनको निप्टाओ कोई भी बंगलादेश में गरबरी होता था तो सेख हसीना इनी के और आरो उप लगा देती थी एक बार ऐसा हुआ कि सेख हसीना ने कहा कि मुहमद यूनूस को पदमा नदी में डुबा देना चाहिए जब उनको मरने वाले हो तो वापस निकाल देना चाहिए अपनी डुबाना चाहिए तो सेख हसीना के इनके साथ भी बीबात चल दा था अभी यहीं है किया टेकर प्रधान मत्री बंगलादेश का दिखेंगे बंगलादेश में दो प्रमुप नदी देखेंगे इनकी साइउक धारा में एक मेऺना के मिलती है तो इनको साइउक दोनों की साइउक धारा को हम मेघना नदी कहते हैं यह तो जोग्रफी का टॉपिक है अब दीकिए जब 2014 में सेख हसीना चुनाव जीतती हैं तो चुनाजीतने के बाद एक बहुत ही matured प्रभानमंत्री के तौर पर ये अपने देश का भला सोचते हुए भारत को भी लेके चलती हैं, चाइना को भी रसिया से भी, यानि बंगला देश तीनों को balance करके चल रहा था, ना जादे रसिया, चाइना, इंडिया किसी को जादे फेबर नहीं कर रहा था, क्योंकि ये हकीकत भी है, और ये बहुत majority से जीत किया थी, 300 में से 222 सीट, यानि एक 40% चुना जीत किया थी, लेकिन एक reservation के वज़े से यहां बवाल हो गया, reservation था कि 1971 की जो लडाई हुई थी, स्वतंत कराने के लिए बंगला देश में, उसमें कु में ये 30% आरक्षां उन Freedom Fighter के बच्चों को भी दे दिया गया, तो लोगों ने का कि भाईया, Freedom Fighter के बच्चों को क्यों दे रहे हो, फिर लोगों ने बरदास्किया कि चलो भाई, बच्चे को दे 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 तो ठीक हम, 2010 में, सेख हसीना जब पर्धान मंत्री आती थी, तो Freedom Fighter को बच्चा को भी आरक्षाड दिया गया, ये और बंगलादेस में होने लागा, भाईया, आप सबको आरक्षाड दे जाएगे, जो लड़ा था उसको दिये, ठीक है, बच्चा को दिये, फिर बच्चा को दे रहे है, ये ठीक नहीं है, तो एक बीरोध होने लगा, तो सेख हस सेना ने 2018 में ये 30% आरक्षाड खतम कर दिया, तो देश में बवाल खतम है, आरक्षाड को खतम कर दिया, लेकिन इसी बीच एक सवतंता सेना नी पहुच गया हाईकोर्ट, और हाईकोर्ट में कहा कि नहीं हमें आरक्षाड मिलना चाहिए, क्योंकि हमने सवतंता की कोट ने डिसीजन दिया था आरक्षाड के लिए, और कोट के डिसीजन के बाद इतना भीसर बवाल हुआ था, और बंगलादेश में भी कोट ने डिसीजन दिया, उसके बाद भीसर बवाल हो गया, ठाका यूनिवर्स्टी के बच्चे जो थे सडकों पे निकल गए, इसमें अमेरिका की इंवल्मेंट हो गई, पाकिस्तान की इंवल्मेंट हो गई, और सेख रजीना थोड़ी रीजीड हो गई, उनको इंटरनेट सट्डाउन उसी समय कर देना चाहिए, और किसी भी करवाई करो तो गुत धंग से करवाई करो, और ये स्टूडें बहुत भयानक मेर मगदो था, वो पानी पिलाता था सबको, जो अंदोलन का रही थे, पानी पिलो, पानी पिलो, पानी पिलो, पानी पिलो, तो इसी दोरान जब पुलिस गोली चला इनों तो उसको लग गया, और भीसा और बवाल हो गया, कि भाया उस पानी पिला रहा था, आंदोलन नही कर रहा था तुमने गोली मार दिया और उगर हो गया आंदोलन इसी बीच युनिवर्स्टी के तीन विद्या थी नाहिद, आसिप और अबुबकर इन तीन जो में लीडर थे पुलिस इनको उठा लेती है अलग अलग जगा हो पे और सिविल ड्रेस में पुलिस उठा लेती है इन लोग को एतना मार मारती है अब मार के वीडियो बनवाती है तो यह लोग कहते हैं आंदोलन मत कीजिए लेकिन जब मारे रहेंगे तो पता चल जाएगा तो लोग कहते हैं कि जरूर इन लोगों ने अरेश्ट किया है तो बंगलादेश की पुलिस कहते हैं हमने कि इन लोगों को जब उठा रहे हो तो सिविल ड्रेस में उठाओ, अचा, एश्टी अव सिविल ड्रेस में उठाओ, लेकि इनके गारी पे लिखा हुए था पुलिस, बकलोर कहीं का भारा पे बोले रो ले आता, पता नहीं चलता, तो किसी ने वीडियो बना लिया था, कि पूरा उग्र हो गया बंगलादेश, अब सीधा कोच करते हैं, मार्च करते हैं कहां पर बंगलादेश में सेख हसीना के भवन पर, और इस तरह नान पूरी भीर सेख हसीना के दरवाजे तक चलने लगी, सेख हसीना ने हाई प्रफाइल मीटिंग बुलाया, जिसमें प्रफाटी के साथ ही, इंटेलिजेंस हेड को जो थे, वकारूद हसन थे, और साथ ही वहाँ पर जो NSA, नेशनल सीक्योर्टी एडवाइजर, तारीक हसन सिधीकी भी थे, ये तीनों लोग मिलकर सिर्क हसीना को कहें, कि हम भीर को कंट्रोल नहीं कर पाएंगे, हम लाठी नही चार्ज कर सकते हैं, आप यहां से चले जाएए, बंगला देश छोड़के आप चली जाएए, ये जाने को रेडी नहीं थी, तो इनके बच्चे को अमेरिका में फोन लगाए गया, इनकी बहन से बात कराए गया, तो इन लोगों ने समझाया, कि भीर ने ही 17 लोगों को मार दिया था घर में घुसके, आप ही बचिये खाला बचल है, चला ये बीर कभी जाएएगा वापस, तो 40 मिनित का समय दिया गया, और सेना पती ने इने वापस हेलिकॉप्टर से फिर जहाज में बैठा के भारत बही दिया, जब कि ये सेना पती बनने लाइक नहीं थे, वकार पर फिर सेख हसीना को बंगलादेश छोड़ना पड़ा है, हेलिकॉप्टर से फिर जहाज में बैठी, और जहाज में इनका सुपर हरकुलियस जहाज हिंडा ने अर्कोर्ट पर लिया के लैंड किया यहाँ पर, इस बीच जो सेख हसीना का बंगला था, गोनो भवन उसमें उगरवादी घूज गूज गया थे, आपको क्या लगता है, यह लोग सेख हसीना को छोड़े होंगे, सेख हसीना के सारी उठा ले गए लोग, अंडर गर्मेंट लेके चले गए समय आपे, सेख हसीना का निकलना तो खेर वहाँ पर था, लेकिन भारत का इंटेलिजेंस फे आपकार बना लिए और वहाँ अपनी पसंद का सरकार भी बैठा दिये, और एक अभी का इंटेलिजेंस हामारे यहां का, चुचा टुकु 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 देख रहा है, हाँ तो बंगलादेश के हेलिकोप्टर से और हमारी मीडिया कह रही है, कि सेख हसीना की जहाज के प सेख हसीना का जाना मतलब भारत का जाना, अब वहां सब जितनी ताकते आएंगी, सब उठपताएंगा आएंगी, अब वहां का सेना परमुग तो अलग था, बताये, इसमें मिल अजूलत था, और इसने ही गोश्चना है किया कि हम सरकार बनाएंगे, अब भारत है, जहां प अब भारत का जाना था, अगर हम रहते तो आपके अंदर कमांड हम कहीं, डिवटी पे रहते, तो इनका नहीं, आप पढ़ा रहे हैं, अच्छे से पढ़ा रहे हैं, जो मिडिल क्लास है, गरीब हैं इन लोगों को आप पहा रहे हैं, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं आपर, तो सोचिए, भारत का एक सेना पती हैं, जो इनको इतनी ब्यस्तता के बावजूद इतना पता रहता है देश के बारे में आपर, तेरा लाग की, चौदा लाग की पोच को ये लोग समाल रहे हैं, और एक ही बंगला देश का है, इसकी यहां, इह सेना पती इतना लोगों को बताये, इतना भीर को नहीं रोग पाया, अवही भारत के सेना को दे दी जगा, तो कचूमर निकाल दिया रहते हैं, तो खर, सलूट हो हमको, भारत के सेना, हमारे पूरी सेना के उपर, जो इतना डिसिप्लीन तरीके से, प्रफशनल धंग से देश की सेवा करते हैं, अब से बंगला देश में उपद्रों बहुत जादे हो गया है, अब कोई लोग का काना है कि अमेरिका का इसमें चाल नहीं था, बिल्कुल चाल था अमेरिका का, अमेरिका देख रहा था कि बंगला देश कैसे इंडिया को भी बैलेंस कर रहा है, चाइना को भी रसिया को भी बैलें हाह अमेरिका के वहा। इहा है... są UH कि अर्ड रचिछ केते है दिख हैं चांप सेन्थ-जारीय विए सेन्थ-मार्चाइे कररिया है। या सिख चैनल से अमरिका कर दिया है, सबस्ट देड़न आभरत भी नाराज हो जाए गा, चाहिना ही वी नाराज हो जाएगा। यही आरोब लगाई थी अ scholarship. अभी हाली में अमेर्का के डिलिएर्स आयए थे सब मंगलादेस में. अब दिछेए, अमेर्का के योगधन कैसे नहीं है. उन्हें काएदे से बंगलादेस के पःदान मंत्री से मिलना चाहिए, और नेता भीपरक्श से भी मिलना चाहिए. यह इनका अधिकार है अरे यह चट्टे परदरसंकारी सेख हसीना का अंदर गर्मेंट नोच के लिए के चल गया सब इनके पर प्रटेश्ट नहीं होना चाहिए इनका अधिकार है अब कस्मिय में जब हम लोग आतंगादियों कमारते हैं तो हम लोग पर इंक्वाइरी बढ़ अब भंग्लादेश में हिंदु के साथ माइनोर्टी के साथ अतियाचार बढ़ जाएगा अब कौन होख सकता है उसको बढ़ने से लिए सरकार जो थी सेख हसीना की वो नीट्रल सेख बुलर सरकार थी अब उस पर बढ़ जाएगा अब सरकार इस पर कितना रोख सकती है यह स्टूडेंट हैसा नहीं है साथ और हम लोग कह रहे हैं बहुत गलत हुआ सेख मुझीबुर रह्मान का पुतला नहीं गिराना चाहिए अब भारत में जो गांधी जी लोग को मारते हैं लोग तो इनकी जो कहते हैं लोग ना थू राम गोटसे की जये तो दुनिया हम ल देश को कहते हैं इतना समझते कि भाई तुम्हारा देश का राष्ट पीता है उसको पूतला मत फूको तो हम लोग में भी यही होता है तो रेडिकलाइव नहीं होना चाहिए देश के लिए अच्छा बात नहीं है अभी भारत को यही मौका है कि यही मौका है कि चीकन नेक अभी भारत से बहुत सारी कंपनी बंगलादेश को बिजली सप्लाई कर रहे थी अदानी ग्रूप एंटी पीसी पावरिड करपोरेशन अब बंगलादेश के लोग हम लोग का बिजली पूंक दिया तुम लोग और आथ हजार को बिजली बी लभी तक नहीं दिया हम लोग का बिजली दे दो बिल दे दो इतना फूंक दिया यहाँ पर लेलो तो यह समझ में आया होगा और अभी सुबह साथ बजे पॉलिटी चल रहा है आठ बजे जोग्रफी नौ बजे फीजिक्स स्टार्ट होगा और दस बजे इंडियन मैट तो सुबह का नीन त्याग यहाँ बीपेसी बैज बीश्टार्ट होने अला दस बारा सेप्नेबर के आसपस में यहाँ पर तापी सारे टॉपिक को सम्झेओंगे मिलें नेक्स प्लास में जैहिन जैहिन थैंक्यू तो गाइस कैसा लागा मेरे तो बावत अच्छा लागा यहाँ बेरी एस्टफर्ट अच्छा खाटी बोले एंड बहुत ज्यदा इन्फर्मेशन इन्फर्मेटिव जिनिश तिनी आलोशना कोयन वी प्रूब तो कुब हालाक से और थैंक्यू फोर वाचिंग और कास्व प्लीज बाताव और कैस्व प्लीज बाताव में आगे मन की बोली हिंदी आम ट्राइं अच्छा कोटते हैं हिंदी बोलार कुब ताला तरी शिखे हो जाबो आर एई प्लास नंद केके देख सो वीडियो अवस्टरी कॉमेंट कोड़े जानाव और होचे की बोलबो आशले पोलिटिक्स निये आशले बोलार की छुई नाइकार आमी अधर बोचियो ना तो वीड आर नावस्टे एगाइन और शेगेन अनुद्र ने प्ली चानल सब्काइब कर आवर सेकंड चैनल जाओ विचित करो आनो खने बोलो तैना आव एल मेंशन ये नेव नेव पोर निक्स नेक्स एक्षान वीडियो ओके सव नावस्टे गाइज अवारता कुश्वाज भी